हमारा अगला विशह है वेगों का संयोजन या वेगों का रूपांतरन अगर हम किसी दो वस्तुओं को हम देख रहे हैं जो आपस में एक दूसरे की अपेक्षा भी चल रहे हैं हमारी अपेक्षा भी चल रहे हैं तो अगर हमें दोनों वस्तुओं का वेग पता है अपनी अपेक्षा तो फिर एक वस्तु की अपेक्षा दूसरे वस्तु का वेग कितना होगा यह जो हम निकालते हैं इसको हम वेगों का संयोजन कहते हैं या वेगों का रूपांतरन कहते हैं तो वह हमारा आज का आज के लेक यह हम कहेंगे addition of velocity यह transformation of velocities तो मुख्य आइडिया यह है कि हमारे पास एक frame है s frame और हम किसी वस्तु को देख रहे है और इस s frame से देखने पर इसकी कुछ velocity है कुछ velocity है इधर और s prime frame भी है और इस s prime frame से भी हम इसको देख रहे है और s prime frame से अगर इसको देखेंगे तो कुछ और velocity मिलेगी तो अगर s frame से अपने को इसकी velocity पता है s frame से s prime की velocity अपने को पता है तो s prime से देखने पर इसकी क्या velocity होगी यह हम निकालते हैं उसको हम लोग कहते हैं संयोजन या रुपांतरण तो velocity कैसे निकालते है velocity निकालने के लिए आपको पता है velocity वेग निकालने के एक बहुत छोटा समय अंतराल अगर हम लें और छोटे से समय अंतराल में कितना विश्थापन हुआ उसको देखें उसमें भाग लगा दें तो वह उस समय का वेग होता है तो इसी का उपयोग करके हम S frame में वेग लिखेंगे और S prime frame में वेग कैसा होगा वह हम लोग Lorentz transformation के माध्यम से निकालेंगे तो S frame में इसका वेग पता करने के लिए और इसका हम स्थान लिख लें T1 समय पे इसका स्थान लिख लें इसका स्थान X1, Y1, Z1 यह है और किस समय पे है वो भी लिख लें तो T1 समय पर है और थोड़ा से समय अंतराल गुजरने दे और T2 समय पर देखें कि यह कहां पहुंच गया तो यह थोड़ा सा आगे खिशक जाएगा कि जिस तरफ वेग होगा उस तरफ खिशक जाएगा और हम यहां चित तरह से देख सकें तो यह यहां से चल करके मालने यहां पहुंच गया उस समय अंतराल में और इस समय इसका जो स्थान है X2, Y2, Z2 हो गया है और समय T2 के उपर हो T2, T1 से थोड़ा सा अधिक है तो हम क्या कहेंगे हमारे जो विलासिटी है उस विलासिटी के तीन कंपनेंट स तो विलासिटी किसकी इस इस पार्टिकल के पी इस का नाम दे सकते हैं विलासिटी या वेग कन पी का वेग अगर हम लिखे इस समय पे तो वो हम लिखेंगे उसके तीन कंपनेंट होंगे Dare is you X पहले X Company लिखे तो X कोर्डिनेट में कितना परिवर्तन हुआ यहां ایک सब्सक्राइब था T1 समय पे T2 समय पे एकस 1 से बदल करके X 2 हो गया है तो X कोर्डिनेट में कितना परिवर्तन हुआ या X-axis की दिशा में कितना विस्ठापन हुआ वो विस्ठापन होगा X2-X1 और कितनी देर में हुआ तो वो होगा T2-T1 इसी प्रकार से इसी प्रकार से अगर इसी पार्टिकल को S' फ्रेम में देखा जाए इस प्राइम फ्रेम से इसको देखा जाए तो यहां पर से गुजरा है वो एक इवेंट है और यहां पर से गुजरा है T2 समय पर यह दूसरा इवेंट है इन इवेंट को अगर हम S' में देखे तो S' में भी यही सारा मामला है इस प्राइम फ्रेम में यह जो इवेंट है कि T1 समय पर X1, Y1, Z1 पर यह आया इसको अगर हम इस इवेंट को S' में देखेंगे तो हम पाएंगे कि कुछ X1 प्राइम, Y1 प्राइम, Z1 प्राइम यह उसके कॉर्डिनेट्स है और टाइम वो T1 प्राइम है और दूसरा इवेंट इसको देखें यह थोड़े समय के बाद पार्टिकल यहां पर पहुंचा है इस स्थान से इस समय गुजर रहा है यह जो इवेंट है जो T2 समय पर हुआ है इस इवेंट का अगर हम इस प्राइम एकोर्डिये इंगे तो वह भी कुछ मिलेगा वह जो उन प्राइयम य दो प्राइयम देट टो प्राइम और इस मेरी ओकिस समय को दा बीओगा तो इसप्रेम मने इस प्रोटिकन ने और फिर से हम तीन पर द कॉंप नेगे एक तो वेग का x component कैसे लिखेंगे एक ही रूल है यू एक्स प्राइम बराबर x2 प्राइम माइनस x1 प्राइम बटा t2 प्राइम माइनस t1 प्राइम t1 प्राइम समय पे ये कंड इसका x कॉडिनेट इतना है और t2 प्राइम समय पे बदल करके इतना हो गया है तो x कॉडिनेट में जो परिवर्तन है वो x दिशा में विस्थापन है और जितना समय लगा है उससे आपने भाग लगा दिया है तो आपको वेग का x component मिलेगा इसी तरह y component लिखेंगे तो y direction में जितना विस्थापन हुआ है यहने y2 prime minus y1 prime बटा t2 prime minus t1 prime और z component लिखेंगे तो u z prime बराबर z2 prime minus z1 prime और बटा t2 prime minus t1 prime तो अगर इन components को s frame से जो हमने देखा था component उनके साथ हमें relate करना हो तो क्या करना पड़ेगा हमें transformations का इस्तेमाल करना पड़ेगा Lawrence transformation का इस्तेमाल करना पड़ेगा x component यहाँ पर लिखा हुआ है आप y और z component भी लिख सकते हैं s frame से y2 minus y1 बटा t2 minus t1 और u z यह z2 minus z1 और बटा t2 minus t1 और lawrence transformation याद होगा आपको lawrence transformation अगर हम लिख ले अलग से यहां तो x prime बराबर x minus vt बटा square root 1 minus v square by c square और इसको लोग ऐसे भी लिखते हैं x minus vt गुना gamma जहां gamma लिख रहें किसके लिए 1 by square root 1 minus v square by c square के लिए यह x के लिए lawrence transformation इस परकार से है y prime बराबर y आपको याद है z prime बराबर z आपको पता है और t prime बराबर t minus x v by c square और बटा square root 1 minus v square by c square और थाथ t minus x v by c square इंटो gamma यह अपने lawrence transformations है तो इन lawrence transformations का अगर हम इस्तेमाल करें और इधर is u x prime u y prime u z prime को इन में लिखने की कोशिश करें संबंद स्थापित करें वेगों में तो क्या बनता है तो पहले x को देखें u x prime को देखें पहले u x prime बराबर x 2 prime और minus x1 prime x 2 prime minus x1 prime को देखें है x prime यह इतना है x minus v t into gamma और gamma 1 minus v square by c square square root 1 by वगर वो फिक्स्ट है तो आप लिखें इसको x 2 prime x 2 prime के जगा लिखेंगे x 2 minus v t 2 into gamma ऐसा और minus x 1 prime और x 1 prime के लिए फिर से इसी का इस्तेमाल करेंगे तो minus x 1 minus v t 1 into gamma ऐसा नीचे आईए हर यह अंच हो गया यह हर t 2 prime तो t 2 prime के लिए इसका इस्तेमाल होगा t prime बराबर t minus x v by c square into gamma तो t 2 prime लिखना है तो यहां t 2 लिखेंगे यहां x 2 लिखेंगे तो t 2 minus v x 2 by c square into gamma और minus t 1 prime अर्थात minus t 1 minus v x 1 by c square into gamma तो आप देखेंगे फेल तो gamma काट लिखेंगे सारे gamma कट जाएंगे gamma यहां से common लिखेंगे यहां से common लिखेंगे काट लिखेंगे क्या बचा यह बचा यह बचा x 2 minus x 1 और और माइनस v common लेकर t 2 minus t 1 गामा काटने के बाद x 2 minus x 1 यहां और उसके बाद यहां से माइनस v common लेकर t 2 यहां से और माइनस t 1 वहां से यह इतना और नीचे क्या हो गया नीचे भी गामा काटम अब t 2 minus t 1 है t 2 minus t 1 यहां t 2 लिख लिख लिया minus t 1 लिख लिख लिया और यहां देखिए अंश में भी और हर में भी तो क्या बनता है यह बटा का चिन में यहां लिख रहा हूं यह उपर है x 2 minus x 1 और minus v t 2 minus t 1 हम t 2 minus t 1 से भाग लगा रहे हैं तो x 2 minus x 1 बटा t 2 minus t 1 और यहां minus और यह v और t 2 minus t 1 बटा t 2 minus t 1 1 नीचे भी वही काम करना है जतने से उपर भाग लगाया उतने से नीचे भी भाग लगाये t 2 minus t 1 से भाग लगाएंगे यह फैक्टर हो जाएगा 1 minus v by c square और यहां हो गया x 2 minus x 1 और बटा t 2 minus t 1 1 minus v by c square x 2 minus x 1 बटा t 2 minus t 1 और इसको देखिए यह क्या है यह क्या है x 2 minus x 1 by t 2 minus t 1 यह क्या चीज है यह यह है u x x 2 x 1 t 2 t 1 s frame में x दिशा में जो वेग का घटक है वो है यह u x बराबर x 2 minus x 1 बटा t 2 minus t 1 यह u x है और यह हो गया u x u x और minus v बटा 1 minus और फिर से वही चीज जो यहां है वही यहां है v into u x by c square v into u x by c square तो यह है transformation velocity का u x prime बराबर u x minus v बटा 1 minus v u x by c square तो इसको हम कहीं एक जगह लिख लेते है इसको हम यह तो अब याधी हो गया पहले भी याधी था तो इसको इधर लिख लेते हैं u x prime बराबर u x minus v बटा 1 minus v u x by c square अब हम u y prime के उपर काम करते है तो u y prime यहां लिखा हुआ है तो u y prime बराबर y 2 prime minus y 1 prime or बटा T 2 prime minus T 1 prime y 2 prime बराबर y 2 minus y 1 prime बराबर y 1 बटा T 2 prime T 2 prime यहने T 2 minus v by c square यहां और x 2 यहां और इस पूरे का गामा यह T 2 prime T 2 minus v by c square x 2 और इस पूरे का गुना गामा मिनस T 1 prime T 1 prime यह T 1 minus v by c square or x 1 और इस पूरे का गुना गामा ऐसा तो यह बराबर बना y 2 prime y 2 minus y 1 बटा गामा को बिलकुल बाहर कॉमन ले लिजे यहां नीचे से और उसके बाद T 2 minus T 1 T 2 minus T 1 और minus v by c square को कॉमन ले लिजे इसमें से इसमें से माइनस v by c square को कॉमन ले लिजे x 2 minus x 1 और अब अंश में और हर में दोनों में T 2 minus T 1 से भाग लगा दे जाए तो क्या बना ऊपर बना y2 minus y1 यह हमारा बड़ा वाला बक्ता है और उपर में हम भाग लगा रहे हैं T 2 minus T 1 से और से भाग लगाएंगे तो यहां 1 और minus v by c square और यहां x 2 minus x 1 और बटा T 2 minus T 1 यहां हमने भाग लगा करके यह लिखा और यहां भाग लगाया तो इसका 1 हो गया और इसमें भाग लगा कर हमने यहां लिखा और यह क्या बन गया y2 minus y1 बटा T 2 minus T 1 याने S फ्रेम से यह सभी S फ्रेम की चीजें है S फ्रेम से इस कन के वेग का य दिशा में घटक अर्था u y यह है u y और इस ब्राकेट में क्या है इस ब्राकेट में है 1 minus v by c square और उसके बाद देखिए x2 minus x1 बटा T 2 minus T 1 यह है S फ्रेम से देखने पर कन के वेग का x दिशा में घटक और इसलिए इसको आप u x लिखेंगे यह हो गया u x अब बच गया है यह गामा यह गामा का मतलब है गामा का मतलब है 1 by square root 1 minus v square by c square तो 1 by gamma है तो मतलब square root 1 minus v square by c square उपर निमरेटर में तो इसको आप यहां लिख लिजे square root 1 minus v square by c square क्या देख रहे है य डिरेक्शन में विलोसिटी का जब हम transformation करते है हमें s frame में y direction में velocity पता है y direction में velocity का घटक पता है और हम s prime frame में वेग का y direction में घटक देखना चाहते हैं तो उस equation में ui prime और ui को जब हम relate करते हैं उस equation में ux भी आता है यह याद रखने की चीज़ है क्यों हम जब coordinate का transformation करते थे तो कोई जंजट नहीं था y प्राइम बराबर y लेकिन विलोसिटी का जब हम transformation करें तो याद रखेगा ui prime बराबर ui नहीं या उसका इंटू यह ऐसा कुछ नहीं यह ux भी उसके अंदर आता है तो उसको भी हम इकठा कर लें यहाँ पे ui prime बराबर ui into square root 1 minus v square by c square or divided by 1 minus v ux by c square denominator वही है जो यहाँ denominator है वही यहाँ भी denominator है और y और z तो बिलकुल एक से हैं तो आप तुरंच सिधा लिख सकते हैं अगर uz prime लिखना है अपने को तो जैसा y में गनित किया गया है ठीक वैसा ही गनित वहाँ भी होगा और ui prime uz prime बराबर uz into square root 1 minus v square by c square और फिर बटा 1 minus v ux by c square यह जो equations है इन equations को हम लोग कहते हैं वेगों के संयोजन का नियम या वेगों के रूपानतरन का नियम के समी करें अगर आप इसको गेलिलियन ट्रांसफर्मिशन के साथ तुलना करें तो छोटी velocities में यह transformation Galilean transformation के यह बराबर हो जाने चाहिए तो Galilean transformation में हम लोग कैसे लिखते थे x prime बराबर x minus v t y prime बराबर y z prime बराबर z और t prime बराबर t और इससे करके अगर हम इसी प्रकार से वेगों का रुपांतरन करें तो हम पाएंगे यू एक्स प्राइम बराबर u x minus v u y prime बराबर u y और u z prime बराबर u z जब हम आम जंदगी में जहां छोटी velocity velo cts involved उसमें अगर वैक फ्रेम से जाया रूरे फ्रेम में से ज़ले जाएज में जाया कि काल्पनिक असली जमीन पर चलते हैं प्लैक पर होते हैं सड़क पर होते हैंे और उप्रेन में होते हैं तो नब बनागते फिर हम किसी चिरिया को उड़ते हुए देखते हैं या किसी चीज को चलता हुआ देखते हैं हवाई जहाता हुआ दिखता है जमीन से उसकी velocity और ट्रेन से उसकी velocity प्राप्त करने के लिए हमें यह equation से इस्तेमाल करने पड़ते हैं अगर एक्स डिरेक्शन में train जा रही है तो train की जो velocity है इसको हम घटा लेते है एक्स डिरेक्शन में से y और z में कोई परिवर्ता नहीं होता यह हमारे आम जिन्दगे के जो छोटी velocities की घटना है उनके लिए equation से आप इन से तुलना करें अगर अगर यह जो फ्रेम की c है v by c और फिर यू एक्स बाइसी तो वी बाइसी यू एक्स बाइसी यह बहुत छोटी संख्याएं अगर हो जाएं लो velocities में हमके वल काम करें तो यह पूरी चीज इस एक के सामने में नगण्य हो जाएगी और ux प्राइम बराबर ux-v ऐसा ही हम लिख पाएगे इसी तरह यू आई प्राइम को देखिए अगर फ्रेम की velocity प्रकाश के निर्वात में वेग से बहुत कम है वी बाइसी एक से बहुत कम है वी स्क्वाइर बाइसी स्क्वाइर उससे भी कम होगा तो इसको भी आप एक के सामने नगणने कर सकते हैं और तब यह एक बन जाएगा स्क्वाइर रूट ऑफ वन इस वन तो ऊपर में सरफ यू आई रह जाएगा और नीचे में इसी प्रकार से जैसे हमने यहां किया था नीचे में यह भी अगर बहुत छोटा है यू एक सगर बहुत छोटा है सी से यह चीज यूजड में होगा तो यूजड प्राइम बराबर यूजड ऐसा निकल करके आएगा तो यानि हमारी दुनिया लॉरेंच ट्रांसफॉर्मेशन से डिस्क्राइब की जा सकती है की जानी चाहिए लेकिन अगर हम लोग वेलासिटी में ही केवल रह रहे हैं अगर हमारी चीज अगर प्रकास की विलासिटी से काफी कम हो तो यहीं लॉरेंच ट्रांसफरमेशन रूल यही है लेकिन इन रूल का एक सरल रूप हमें यह मिल जाता है और हमारे काम इससे अच्छी तरह से चल जाते हैं तो ये लौरेंच ट्रांस्फरमेशन गलिलियन ट्रांस्फरमेशन का हमेशा का संबन्थ रहेगा जो भी हम परिवर्तन देख रहे हैं अपने equations में वह सब लार्ज वेलासिटीज के लिए जरूरी होंगे लो वेलासिटीज के लिए जरूरी नहीं होंगे